Just imagine, आपने अपने glasses या फिर अपने headsets लगाए और आप पहुच गए अपने virtual space पे अब virtual space के अंदर आपका खुद का virtual घर है उसमें आपकी physical चीजों के साथ साथ कुछ ऐसी चीजे हैं जो कि आप सिर्फ virtually add कर सकते हैं आएगा ना मज़ा और साथ ही में दोस्तों सिर्फ ये ही नहीं आपके घर का view के बाहर देखें तो शायद अच्छा ना लगता हो पर इस virtual space में आप जो चाहे वो add कर सकते हैं आपको पहाड़ देखने हैं आप virtual space में पहाड़ add करें आपको beaches देखने हैं आप beaches add करें जो भी आप चाहते हैं वो कर सकते हैं आप आज में जो आज में जिसके बारे में बात करने वाला हो here possibilities are endless जो भी आपने imagine किया है भो यहां पर आप create कर सकते हैं हाव बाउट एक कॉंसर्ट ऑन दी माउंट एवरेस्ट या फिर एक बरड़े पाटी ऑन दे मून या फिर सन के पास जाके किसी स्पेस टेशन पे अराम से सारे मिलके वाइन भी दोस्तों जो भी सोच रहे हैं वो पॉसिबल है तो दोस्तों आज में बात करने वाला हूँ आप सब के साथ मैटा वर्स के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा एक आने वाला कॉंसेप्ट जो आ चुका है जिसमें मार्क जकरबर्ग और मैटा इंक्लूडेड है जिसका नाम है मैटा वर्स तो दोस्तों मैं शुरू करने से पहले आपको ये बता दूँ कि आपने चीजे बिटकोइन से भी ऊपर जा सकती है तो दोस्तों ये तो मेरा पर्सनल अपिनियन है कोई फानेशल अडवाइस नहीं तो आज शुरू करते हैं मैटा वर्स की बात तो दोस्तों मैटा वर्स का कॉंसेप्ट कहीं ना कहीं आता है तो कनेक्ट पीपल एनिवेर एन एवर आप अपने दोस्तों के साथ मेटा वर्स के अंदर जा सकते हैं गेम्स में खेल सकते हैं अपने फ्रेंड्स बना सकते हैं अगर आप नहीं चाते हैं किसी से बात करना या आपको कोई परिशान करता है तो आप उनको ब्लॉक कर सकते हैं साथी साथ आप अपने यहां पर गेम देखें तो Metaverse एक embodied internet है, एक social sphere जहां लोग एक दूसरे से मिल सकते हैं with the help of personalized अवतार्स, जो उन्हें उस place या moment पे और भी ज़्यादा present feel कराते हैं as compared to a plain video call, virtual reality और sense of networking ही कुछ चीज़े हैं जिसके लिए Metaverse create हुआ था, Facebook के owner जिन्होंने अब अपनी company का नाम Meta कर दिया है, Mark Zuckerberg और Meta ने मिलके 10 billion dollars से भी ज़्यादा लगा दी हैं इस नई स्टार्टप के अंदर और ये दिन बर दिन बढ़ते जा रहा है, Metaverse एक hypothesized iteration है internet की, जो support करती है 3D virtual environments, इस्तिमाल करके आपके computers, virtual और augmented reality, अब इससे सबसे closest बात करें, अगर आप जानना चाहते हैं कि actually में आने वाले time में Metaverse क्या क्या कर सकता है, तो दोस्तों में आपको suggest करूंगा कि आप एक movie देखें जिसका नाम है Ready Player One, अब Ready Player One के अंदर एक creator, एक virtual world create करता है, उस virtual world के अंदर आप जो चाहते हैं वो कर सकते हैं, आपको games खेलन नहीं है, आप property खरीद सकते हैं, आपको contest लडने हैं, आप contest लड सकते हैं, and the best part about that is, जो भी चीज वहां पर आप earn करते हैं, उसका आप physical world में भी इस्तिमाल कर सकते हैं, चीजे खरीदने के लिए, और वैसे ही दोस्तों, आज के time की बात करें, तो है Decentral Land, जो की Metaverse का एक game ह जहां पर आप Decentral Land का mana coin का इस्तिमाल करके virtual properties खरीद सकते हैं, और virtual properties को modify करके आगे बेच सकते हैं, आपको जो भी उससे ऐसे से फायदा होगा, उसको आप in world currency में convert करके इस्तिमाल भी कर सकते हैं, तो दोस्तों Metaverse के साथ साथ crypto भी जुड़ा हुआ है, कही न कहीं blockchain भी जु साथ combined है, जो cryptocurrency के साथ जुड़ी हुई है, तो जो भी steps आप Metaverse के अंदर लेते हैं, let it be buying a house, कोई गाना निकालना, कोई आर्ट निकालना, कुछ भी निकालना, अब वहाँ पे virtually send कर सकते हैं, और अभी थोड़ी दिर पहले ही मैंने Decentral Land खिलना स्टार्ट किया था, तो वहा आपने घर लिया, उसको modify किया, और आगे और price में बेज दिया, and best part about that जो मैं बता रहा था, दोस्तों ये सिर्फ एक game नहीं है, इस game से आप कमा भी सकते हैं, और आने वाले time में जैसे मैं Ready Player One के बारे में बता रहा था, तो ज्यादा बड़ी बात नहीं, आने वाले time में यह future home, क्योंकि at the end of the day, आपको सब कुछ मिल रहा है, आपको कहीं जाना है, आप जा सकते हैं, आपको कहीं घूमना है, आप घूम सकते हैं, आपको पहाड चड़ने हैं, आप पहाड भी चड़ सकते हैं, and all that just at the comfort of your home, आपको अपने room से भी ने निकलना पड़ेगा, and you can do all those things guys, and दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता रहा था, कि ये सब blockchain technology का भी इस्तिमाल करते हैं, users को एक different और एक lifetime experience देने के लिए, तो अगर आपको लगा कि 10 साल पहले आपने bitcoin में invest ना करके गलती कर दी थी, तो दोस्तों, मैं आपको चार coin के वारे में बताने वाला हूँ, इन चार coin के अंदर invest करके, hopefully, आने वाले time में आप bitcoin से भी ज़्यादा profit देख सकते हैं, और दोस्तों, coins को बताने से पहले में ये बता दूं, कि invest crypto में वही करे, metaverse में वही चीज़ invest करे, जो आप खोने को तयार है, क्योंकि अभी ये सब चीज़े relatively new है, तो इसका ज़रूर ध्यान करेंगे, और साथ ही साथ, comment में जरूर बताईएगा, कि आपको लगता है, या नहीं, कि आने वाले time में metaverse ही future होगा, कि नहीं, क्योंकि हमें तो लगता है, दोस्तों, metaverse हर चीज़ को grab कर लेगा, आपकी attention भी grab करेगा, और आपका full interest भी grab करेगा, तो अगर ये आपको video अच सारी videos देख पाएं, और metaverse के बारे में हम ऐसी और videos निकालते रहेंगे, तो have a beautiful day, have fun, hello to the future, goodbye.